हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ veg pulao recipe. तो ये रेसिपी देखने में जितनी डिलीशियस लग रही है, खाने में उससे बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं कि इसको हमने कैसे बनाया है। तो vegetable pulao बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमने काफ़ी सारी वेजिटेबल्स ले ली हैं। तो यहाँ पे मैंने एक शिमला मिर्च और एक गाजर और दो आलू ले लिए हैं और एक छोटा सा फूल हमने फूल गोभी का ले लिया है और यहाँ पे हमने मटर ले लिए। तो इन सारी सब्जियों को मैंने धो के वॉश करके अच्छे से रख लिया है और यहाँ पे हमने दस बारह काजू ले लिए हैं और दो चम्मच सौंफ पीस लिए मैंने और यहाँ पे लहसुन अदरक प्याज का पेस्ट ले लिया है और साथ में हमने कुछ मसाले, हरी मिर्च, टमाटर, प्याज और तड़के के लिए ज़ीरा और गरम मसाले ले लिए हैं और साथ में यहाँ पे मैंने चावल को, एक गिलास चावल मैंने बीस मिनट के लिए इनको अच्छे से धो के और भिगो के रख दिया है। तो सबसे पहले vegetable pulao बनाने के लिए हमने गैस पे कुकर रख लिया है। आज मैं इसको कुकर में बनाऊंगी और यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के इसमें देसी घी डाल दिया है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम दो तेज़पत्ता डाल देंगे। घी हमारा गर्म हो चुका है और उसमें मैं यहाँ पे कुछ खड़े गरम मसाले, लौंग, इलायची, काली मिर्च ये डाल दूँगी और आधा चम्मच मैं इसमें जीरा ऐड कर दूँगी। तो ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से गोल्डन कलर आ चुका है। तो अभी मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। एक प्याज को मैंने इस तरह से बारीक बारीक काट लिया है, तो इसको भी हम फ्राई कर लेंगे। तो इसको थोड़ा सा हमें जब तक प्याज का कलर थोड़ा सा ब्राउन हो जाए इसको फ्राई कर लेना है। प्याज हमारा यहाँ पे ब्राउन हो चुका है। तो अभी मैं इसमें पाँच छः हरी मिर्च डाल दूँगी। मैंने दो पीस करके एक हरी मिर्च से वो इसमें डाल दिया है। इसको भी हम कुछ सेकंड के लिए प्याज के साथ में भून लेंगे। और यहाँ पे मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट बना के रखा हुआ है, तो इसको भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और जब तक इसका कच्चापन निकलता है अदरक और लहसुन का, तब तक हम इसको एक दो मिनट के लिए इसको भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मसाले हमारे भुन चुके हैं और अभी मैं इसमें ऐड कर दूँगी काजू। दस बारह काजू लिए हैं मैंने यहाँ पे। ये मैं इसी में तेल में यहाँ पे मसाला भूनते हुए इसमें ऐड कर दूँगी। काजू डालना ऑप्शनल है, अगर आपके पास हैं तो आप डाल सकते हो, वरना इसको स्किप भी कर सकते हो। इससे टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आता, बस ये देखने में अच्छे लगते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे दो चम्मच सौंफ डाल दूँगी। सौंफ को मैंने ऐसे ही पीसा है ग्राइंडर जार में डाल के, आप इसका पाउडर भी डाल सकते हो। तो साथ में मैंने दो टमाटर डाल दिए हैं, इसको भी मैं साथ में मिला के इसके मसालों के साथ भून लूँगी।
तो मसाले हमारे अच्छे से यहाँ पे भून रहे हैं। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। मसाले हमारे बहुत बढ़िया भुन चुके हैं। तो अभी मैं इसमें सब्जियाँ डाल दूँगी, जो भी मैंने सब्जियाँ काट के और अच्छे से धो के रखी हुई हैं, वो मैं इसमें डाल के और मसालों के साथ में दो तीन मिनट के लिए भून लूँगी। तो अभी मैं इसमें यहाँ पे नमक ऐड कर दूँगी। एक चम्मच भर के अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देना है और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। तो सब्जियाँ हमारे यहाँ पे हो चुकी हैं, भुन चुकी हैं। अभी जो मैंने चावल, देखिए एक गिलास चावल को मैंने 20 मिनट पहले धो के और अच्छे से इसमें पानी डाल के सोक करने के लिए रख दिया था। तो अभी मैंने चावल इसमें ऐड कर दिए हैं और इसको भी अपनी सब्जियों के साथ में मिक्स कर लेते हैं और एक मिनट के लिए चावलों को भी मसालों के साथ में अच्छे से भून लेते हैं, जिससे सब्जियाँ और चावल हमारे एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास चावल लिए हैं, तो मैं इसमें डेढ़ गिलास पानी डालूँगी, क्योंकि हम प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो इसको एक विसिल लगाएंगे हम, उससे ज़्यादा विसिल नहीं लगानी। सिर्फ एक विसिल में ही ये काफ़ी अच्छे से तैयार हो जाएंगे। इसको बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, क्योंकि आलू के पीस भी हमने बिल्कुल छोटे-छोटे करके डाले हैं। तो अभी इसमें मैंने डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है और मैं इसको अब बंद करके एक विसिल आने दूँगी। और उसके बाद में ये देखिए यहाँ पे एक विसिल लग चुकी है, तो मैं इसको कुकर को खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा वेज पुलाव बनके तैयार हुआ है। तो अभी थोड़ा सा इसमें मैं नीचे से दिखाती हूँ आपको, इसमें बिल्कुल पानी नहीं है, एकदम अच्छे से तैयार हो चुका है। ये एक विसिल में ही अच्छे से बन के तैयार हो जाता है। कुकर में बनाते हैं हम तो इसमें बहुत कम टाइम लगता है। तो ये देखिए इसको मैं सर्व कर लेती हूँ। कितना बढ़िया हमारा matar pulao, vegetable pulao बनके तैयार हुआ है। तो ये देखिए इसको देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। तो पुलाव को यहाँ पे मैंने और अच्छे से दिखाने के लिए मूली का यहाँ पे मैंने छील को उसके और ऊपर गुलाब बना के रख दिया है वाइट कलर का। और मैंने यहाँ पे नींबू के दो तीन पीस बारीक बारीक काट के डाल दिए हैं और हरी मिर्च रख दी है। फ्रेंड्स, इतनी मेहनत के बाद एक लाइक तो बनता है। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। सो गाइस, फिर मिलती हूँ मैं आपको अपनी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय। Thanks for watching.